Hello and welcome everyone to Magnet Brains. My name is Sanidhya और मैं हूं आपका business faculty for class 12th। हमने इससे पहले पूरे चैप्टर्स के बारे में समझा, पढ़ा और देखा कि कैसे principles of management हमें मैनेजमेंट के बारे में समझाता है कि मैनेजमेंट किस तरह से होना चाहिए। और अगर आप कहीं ना कहीं किसी गाइडेंस की जरूरत चाहते हैं कि गाइडेंस आपको मिले कि मैं इस सिचुएशन में किस तरह से मैनेजमेंट थोड़ा बेहतर तरीके से कर सकता हूं, उसके लिए कुछ प्रिंसिपल्स आपके बताए गए कुछ लोगों के द्वारा, जैसे कि हेनरी फेयोल हो गए, एफ टी, एफ डब्ल्यू टेलर हो गए, ऐसे कई सारे लोगों ने आपको गाइड किया how to do the management in much better senses. ठीक है, इवन एक्सपर्ट्स के बारे में बताया गया, आपको इंपॉर्टेंस समझाई गई मैनेजमेंट क्यों जरूरी है, कोऑर्डिनेशन मैनेजमेंट क्यों जरूरी है। चैप्टर 1 में भी हमने देखा कि हम मैनेजमेंट के बारे में पढ़ रहे हैं, बेसिक्स पढ़ रहे हैं। फिर हमने देखा कि उसके आइडियल सिचुएशंस या पैरामीटर्स या जिनको गाइडलाइन देख के हम आगे बढ़ सकते हैं, वो प्रिंसिपल्स के बारे में समझाएं। Now we finally come up to this short part of the principles of management का वेरी शॉर्ट आंसर्स की वीडियो में हम आ चुके हैं, जहां पे आप लोगों को आंसर करना होगा related to the topics you have studied and also आपका मैकेनिज्म ब्रेन का कैसे काम करता है, आपकी कितनी अंडरस्टैंडिंग बढ़ चुकी है और कितना आप अच्छे से उसको इलेबोरेटिव फॉर्म में एक्सप्लेन कर पा रहे हो। वेरी शॉर्ट में इतना इलेबोरेटिव नहीं होगा, पर फिर भी आप कैसे उसको एक्सप्लेन कर रहे हो which will matter a lot for you. चलिए गाइस, तो हम देखते हैं इसमें कौन-कौन से क्वेश्चंस हैं, उनको कैसे आंसर करना है। But wait a second, first let me tell you, you can watch any video from KG 1 to 12th all on Magnet Brains channel. Magnet Brains के चैनल पे आप हर एक वीडियो देख सकते हो KG 1 से 12 तक की। Magnet Brains के यूट्यूब चैनल या वेबसाइट पे जाके आप ये पूरी वीडियोस देख सकते हो, ऑल फॉर फ्री, निशुल्क है, कोई भी पैसे देने की जरूरत नहीं है। It is completely free for you guys and you can definitely take advantage of it. आप उसका फायदा उठा सकते हैं। खूब मेहनत करिए, खूब वीडियोस देखें और इंडिया के बेस्ट टीचर्स से आप पढ़ने की, पढ़ने के साथ साथ फुल मार्क्स लाने की कोशिश करें। चलिए गाइस, तो आ, हाँ, ऑल्सो यूपी बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, एमपी बोर्ड हो, CBSE हो, डजेंट मैटर, कोई भी स्टूडेंट हो, वो वन स्टॉप प्लेटफॉर्म है आपके लिए। आप यहाँ आ जाइए, आपको कहीं जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। उसके साथ साथ आप जो है हमारे नोट्स एंड पीडीएफ्स को भी अवेल कर सकते हैं, जिसका डिस्क्रिप्शन में लिंक है। So go on to that and check out, और आपको नोट्स एंड वीडियोस भी मिल जाएंगे। चलिए guys, further ado, let's move into the chapter, let's move into the questions and see कि हम लोग कैसे उसको प्रेजेंट करने वाले हैं। Question number 1, what makes a principles of management flexible? अच्छा, principle of management first of all flexible होता है क्या, पहले वो सोचो।
होता है कि नहीं होता है कि मैनेजमेंट के प्रिंसिपल जैसे बता दी बस वैसे ही करना है भाई साहब, अपने हिसाब से चूज नहीं कर सकते। अच्छा ठीक है, और फ्लेक्सिबल है तो किस, किस, किस बेसिस पे, किस ग्राउंड पे फ्लेक्सिबल है, अगर है तो किस ग्राउंड पे, नहीं है तो कैसे नहीं है, वो सब चीजें बतानी पड़ती है। आइएगा, let's see how are we gonna answer this question. We gonna answer this question. Principles of management are flexible. Yes, they are flexible. How and why they are flexible, let's see in the question, in the answer कि फ्लेक्सिबल होते हैं। हाँ जी हो रहे हैं, कैसे? As they can be modified. अच्छा, मतलब अपने तरीके से आप इनको मॉडिफाई कर सकते हो बाय the manager. Manager के द्वारा ये मॉडिफाई किया जा सकता है, बट क्यों जरूरत पड़ रही है मॉडिफाई करने की? टुवर्ड्स गिविंग सिचुएशंस, मतलब कि जैसी कंडीशन होगी उस हिसाब से मैनेजमेंट होगा ना। अब देखो, अगर हमने मैनेजमेंट किया था कि हमारे लोगों की शादी में, या देखो ना जैसे कि भीड़ इकट्ठा होती है, हम किसी को गैदरिंग करने थी कि बुलाना था कि जैसे कहीं हम चैरिटी करने गए, मान लीजिए चैरिटी करने गए और हमने खाना लेके गए थे, बहुत सारा खाना लेके गए थे, हजार लोगों का खाना लेके गए थे, लेकिन हमें लगा था यार <coughs> हजार लोग तो आएंगे ही नहीं, मतलब मान लीजिए सौ लोगों का खाना लेके गए थे कि सौ लोगों का खाना करना है हमें, सौ लोगों का खाना लेके जाते हैं और चैरिटी में गिफ्ट कर देंगे, मतलब दे देंगे लोगों को खाना खाने के लिए। पर हुआ क्या, सौ की जगह हजार लोग आ गए। हम सौ लोगों के हिसाब से मैनेजमेंट के लिए कौन लेके गए थे, हम लेके गए थे सौ लोग हैं, चार लोग लेके चलते हैं, चार से पांच लोग चल जाएगा, हो जाएगी दिक्कत, कोई परेशानी नहीं होगी, पांच लोग सौ लोगों को मैनेज कर लेंगे। लेकिन हुआ क्या, हजार पंद्रह सौ लोग आ गए, पांच लोगों में भैया भीड़ भड़क्का हो गया, सामान छीना झपटी हो गई और सब कुछ लूट लाट के चले गए। हुआ क्या, मैनेजमेंट सिचुएशन के हिसाब से मॉडिफाई करना पड़ता है। अगर आपके पास अचानक से हजार लोग आ गए, उनको बोलो क्यू में लगे, नॉर्मल जनरल एस्पेक्ट में बात कर रहा हूं मैं, अपन इस किताबी सेंस में नहीं जा रहे हैं, अपन कैसे मॉडिफाई कर रहे हैं, पहले बोलेंगे लाइन में रगो, है ना, हम बोलेंगे हो सकता है कि हम उन्हीं में जिनको खाना मिल चुका है उन्हीं में से किसी को बोल दें वॉलंटियर कर लो यार, हमारी थोड़ी मदद कर दो दोस्तों, या रास्ता चलता कोई चल रहा है जिसको लग रहा है कि वो वॉलंटियर करना चाहे, या उसको लग रहा है कि मैं भी मदद कर सकूं, या अपने किसी फ्रेंड्स को बुला लो जो कि बोल रहे थे कि यार हमें अगर हमारी जरूरत पड़े तो बता देना, हम आ जाएंगे, उनको बुला लो। आप उन हजार लोगों को मैनेज कर पाओगे तब। एक लाइन बनवाइए, जिनको मिल चुका है उनको साइड बाय साइड राइट भेज दीजिए, जिनको नहीं मिला है उनको क्यू में लगा दीजिए, है ना। You can manage by that, आप ऐसे मैनेज कर सकते हैं, ठीक है। या फिर जो पैकेट्स अगर आपके पास कम पड़ गए तो आप उनको आधा आधा करके बांट दो कि चलो कोई भी भूखा ना सोए इसलिए आधा आधा करके दे दो या थोड़ा कम कर करके दे दो, लेकिन सब में बटे, सब में बटे, कोई भूखा ना रहे, तो ऐसा भी कर सकते हो। ऑल्सो you can tell क्या लोग ज्यादा आ गए तो पीछे से खाना बुलवाओ और सारा बुलवाओ और बना के लेके आओ, जिससे कि हम लोग यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट कर सकें। तो आप मॉडिफाई कर पा रहे हो गिवन सिचुएशन के हिसाब से। प्रिंसिपल्स हमेशा एग्जैक्ट नहीं होते, they just give you a general guidance कि आपको किस बेसिस पे काम करना है। They are not given rigid prescriptions. ये रिजिड प्रिस्क्रिप्शन नहीं है कि ये करना है मतलब यही करना है, सिंपल बात, ऐसा नहीं होता है। आप मॉडिफाई कर सकते हैं। Which have to be followed by which have to be followed absolutely. कि जैसा भी आप बनाओगे, मॉडिफाई करोगे, उसको फॉलो करना है बस, ठीक है, उसको फॉलो करना है, ठीक है। इस तरह से आप आंसर प्रेजेंट करेंगे। क्लियर है? चलिए चलेगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Question number two, state the main objective of the time study. Time study का मेन ऑब्जेक्टिव क्या है? समय को पढ़ना है भाई साहब। अच्छा, समय को पढ़ना है मतलब क्या करें? समय को पढ़ना है तो मेन ऑब्जेक्टिव क्या होना चाहिए? अच्छा अच्छा, टाइम स्टडी कि हमारे पास टाइम कितना बचा है। अच्छा, दिन में चौबीस घंटे होते हैं, छह घंटा मैं सोऊँगा, सात घंटा सोऊँगा, और सात घंटा सोने के बाद मैं जो है उठूँगा तो मेरे को तैयार वैयार होने में दो घंटा लग जाता है, खाना पीना करने के, तैयार फ्रेश होना, नहाना, खाना पीना करना मेरे को दो घंटा लग जाता है। फिर मैं स्कूल जाऊंगा, स्कूल से आने के बाद मैं तीन बजे तक स्कूल से आता हूँ, कपड़े वपड़े चेंज करके सीधा लंच करूँगा, तो साढ़े तीन चार, साढ़े तीन बज जाएंगे। साढ़े तीन से मैं चार बजे तक जो है आधे घंटे अपना मेरी क्लास होती है या फिर मेरे को लेक्चर देखना है तो मैं उससे पहले बीच में होमवर्क कर लूँगा जो कल का बचा हुआ था। फिर उसके बाद मैं जो है चार से आठ जो है मैं चार से सात जो है मैं क्लास ले लूँगा। फिर सात के बाद मैं थोड़ा सा खेल वेल लूँगा या अपना रिलैक्स कर लूँगा। उसके बाद जो है no, not time study. Listen, the objective of time study is to determine the number of workers to be employed. कितने एम्प्लॉयज की जरूरत है वो बताएगा time study. Determine initiatives, schemes and labour cost. अब मेरे को एक काम था, <clears throat> मान लीजिए मुझे एक घर है, एक घर है, ये मेरा मकसद है कि भैया ये जो घर है ना, ये घर मेरे को चाहिए जल्द से जल्द बना के, ये घर मुझे चाहिए जल्द से जल्द मुझे घर चाहिए, बन जाना चाहिए, जल्द से जल्द ये घर मेरा बन जाना चाहिए। ऐसा मैं लेके चल रहा हूँ, ऐसा मैं एक आइडिया लेके चल रहा हूँ कि मेरा ये घर जो है जल्द से जल्द बन जाए, जल्द से जल्द ये घर बन जाए, मैं ऐसा चाह रहा हूँ, ठीक है। पर यह है कि भैया ये बोल रहा है कि यहाँ पे ऐसे पांच लोग हैं, फाइव पीपल हैं, जो कि बोल रहे हैं सर कम से कम जो है ना इस घर को बनाने में कम से कम दो से ढाई साल लग जाना है। <coughs> क्या बेटा, दो से ढाई साल लग जाना है, ऐसा बोल रहा है। अबे क्यों? क्योंकि सर पांच लोग इतना ही काम कर पाते हैं, पांच लोग जितना भी घर बनाएंगे ना वो इतना ही बन पाएगा। एक फ्लोर की बिल्डिंग बनानी है, मतलब ग्राउंड फ्लोर और उसके ऊपर एक और फ्लोर और फिर उसका छत, तो कम से कम दो से ढाई साल लग जाने सर, तो इतना तो टाइम लग जाएगा, पांच लोगों के अंदर इतना तो टाइम लग ही जाएगा सर। मैंने बोला एक काम करो, मेरे को ये जो घर चाहिए ना, लेकिन मुझे चाहिए एक साल के अंदर, एक साल के अंदर चाहिए सर, पॉसिबल ही नहीं है। मैंने बोला क्यों नहीं है भाई? बोलता पांच लोग जब दो साल लेते हैं, मान लीजिए पांच लोग अगर दो साल लेते हैं घर बनाने में, तो एक काम करो तुम ले आओ दस लोग, दस लोग ले आओ, दस लोग ले आओ और मुझे एक साल के अंदर ही घर बना के चाहिए। पर सर कॉस्ट भी तो फर्क पड़ती है ना। हाँ फर्क पड़ेगा ना बेटा, बिल्कुल फर्क पड़ेगा। आप देखो ये क्या सोच रहे हो सर, पांच लोगों को पैसा देना मतलब सस्ता काम हो गया है ना, पांच लोगों से बनवाएंगे सर अच्छा है ना, फायदा है सर, पांच लोगों से काम करवाओ सस्ता पड़ेगा, भले ही थोड़ा सा समय लग जाएगा, सब्र रखो। अरे पर एक चीज यहां तो देखो, दस लोगों को पैसा तो दे रहा हूं, लेकिन कितने टाइम के लिए? एक साल के लिए। मैं पांच लोगों को पैसा दे रहा हूं कितने टाइम के लिए? दो या ढाई साल के लिए। तो बात तो वैसे भी वही पड़ रही है, बात तो वैसे भी वही पड़ रही है, और थोड़ा अंतर इसमें आएगा ही, आएगा ही, वो तो बिल्कुल आएगा। तो एग्जाम्पल ऐसा है कि हमारा मैंने इवनली एग्जाम्पल लिया है, पर हो सकता है कि कॉस्ट स्ट्रक्चर में भी फर्क आए, लेकिन इतना नहीं आएगा। समय पे चीज बन जाएगी, समय पे चीज बन जाएगी, पैसा उतना ही लगेगा, पैसा उतना ही आसपास लगेगा और उसी चीज पे असर आएगा। देखो अब लेबर कॉस्ट अफेक्ट करती है, इनिशिएटिव स्कीम इफेक्ट करती है, और वर्कर कितने अपॉइंट करने हैं, ये सारी चीजों का इसमें स्टडी होता है। That is time study कि पांच लोगों को बनाने में, वही सवाल आते हैं ना आपके लॉजिकल रीजनिंग के, पांच लोगों को एक घर बनाने में ढाई साल लगता है, तो कितने लोगों को एक साल में घर बनाने में लगेगा? तो आप बोलोगे दस, दस लगेगा। यही टाइम स्टडी है, ठीक है, यही टाइम स्टडी है। Speed is equals to distance upon time, वही वाली थ्योरी है। तो टाइम क्या हो गया? टाइम हो जाएगा आपका, टाइम क्या हो जाएगा बताइए, टाइम क्या हो जाएगा? स्पीड is equals, अपन क्या करते थे, speed is equals to distance upon time, है ना, डिस्टेंस अपॉन टाइम, टाइम को इधर भेज दो, स्पीड को इधर कर दो, क्या हो जाएगा? It is going to be time is equals to distance upon speed, time is equals to distance upon speed. तो वही सब चीज, time is the main factor, time is the main factor. फिर आता है अपने पास next question, question number three, name the principle that an extension of harmony not discord. अच्छा, principle that is an extension, की एक एक्सटेंशन है हार्मनी बट not Discord का। हार्मनी होनी चाहिए आपस में काम करने में, पर डिस्कॉर्ड नहीं। अच्छा ठीक है, लेट्स सी, डिस्कॉर्ड के एप्लीकेशन की बात कर रहे हो? नहीं बेटा, we are not talking about that. वो बोल रहे हैं कोऑपरेशन एंड not individualism, ये इसका एक एक्सटेंशन है। एक्सटेंशन मतलब क्या? हार्मनी। हार्मनी मतलब क्या? सबसे अच्छा व्यवहार करो। किससे करोगे अच्छा व्यवहार बेटा? कोऑपरेट कर रहे हो उसी को तो हार्मनी कह रहे हैं अपन, कोऑपरेशन को हार्मनी कह रहे हैं। हार्मनी नॉट डिस्कॉर्ड मतलब आप जो है इंडिविजुअल्स के साथ बायसनेस ना रखें, आप जो है कोऑपरेट करें सबके साथ और इंडिविजुअलिज्म ना करें कि भैया इसको मैं फेवर कर देता हूँ, मेरे मौसी का लड़का है तो इसको पैसा ज्यादा देते हैं, ऐसा कर लेते हैं, वैसा कर लेते हैं। नो, सबके साथ एक अच्छा व्यवहार रखें, पॉजिटिव एटीट्यूड रखें, जिसमें लगे कि भैया सामने वाले पे पॉजिटिव एटीट्यूड है कि हाँ तू ये काम कर लेगा, मुझे पता है, मेरे को विश्वास है। That is what you tell harmony is. Cooperation मतलब क्या? <coughs> Cooperation means helping out others, आप दूसरों को हेल्प कर रहे हो, और वही हार्मनी थिंग है। हार्मनी मतलब पॉजिटिव एटीट्यूड रखना, सबके साथ अच्छा व्यवहार रखना। आप किसी की हेल्प कर रहे हो तो वो कॉपरेशन हुआ और वही हार्मनी है। समझ आया? नॉट डिस्कॉर्ड मतलब बाइजनेस नहीं है, इंडिविजुअलिज्म नहीं है कि मेरा बेनिफिट हो बाकी सब भाड़ में जाए, Not discord, not discord. समझ आया? That is the extension of this, uh, harmony and not discord, which is known as cooperation and not individualism. Then question number 4, which, uh, state, uh, any two causes of fatigues that may create hindrance in the employee's performance. Fatigue मतलब थकान, थकान। अरे मेरी हिंदी नहीं लिख रहा मैंने, तो तुम लोग बोलोगे सर कितनी गलत मात्राएं लिखते हो, क्योंकि हिंदी अपनी बहुत कमजोर है भाई। लेजी, लेजी, डिजी है ना, टायर्ड बोल सकते हैं। इंग्लिश में आप बात करवा लो, लेकिन हि-, हिंदी में अपना भैया थोड़ा बेड़ा करके है, तो हिंदी की ना मात्रा लिखूंगा मैं ना कुछ करूंगा, ठीक है। तो तुम लेजी, टायर्ड, डिजी कर लो, ठीक है। तो फटीग का मतलब है थक गए हैं, थक गए हैं, लेजी हो गए हैं, डिजी हो गए हैं, टायर्ड हैं, मतलब क्या, फटीग की बात कर रहे हैं, थकान हो गई है। That may be created, ऐसे कौन सी कॉजेज हैं जिससे थकान हो जाती है, जिससे काम में रुकावटें आती हैं और परफॉर्म नहीं कर पाता एम्प्लॉय, वो कौन से ऐसे कारण हैं जिन वजह से इंसान थक जाता है। तो ये आते हैं हमारे दो main causes. The two main causes of fatigue that may create hindrances in the employees performance is a long working hour, कि लंबे working hours, and doing unsuitable work. Unsuitable work काम करना। देखो लंबे आवर, आपको ब्रेक देने पड़ेंगे, ब्रेक्स जिनको इंटरवल भी कहते हैं, इंटरवल। देखो मूवीज में इंटरवल पता है क्यों होता है, क्यों होता है? क्योंकि आपके पॉपकॉर्न लाने के लिए नहीं होता बेटा, आपको क्यूरियोसिटी रहे कि नेक्स्ट पार्ट, नेक्स्ट वाले पार्ट में क्या होने वाला है। ऑल्सो एक साथ देखोगे ना, देयर इज अ स्टडी कि पढ़ाई आप 45 मिनट से ज्यादा नहीं कर सकते, मतलब कंसंट्रेशन आप 45 मिनट से ज्यादा नहीं कर पाता है, मतलब सबसे ज्यादा फोकस, ऐसा नहीं कर नहीं पाते, फोकस जो होता है सबसे ऑप्टिमम फोकस जो होता है, सबसे स्ट्रॉन्ग फोकस वो ब्रेन 45 मिनट्स तक कर पाता है। इसीलिए स्कूल के पीरियड्स, स्कूल के पीरियड्स, स्कूल हो, कोचिंग्स हो, स्कूल हो, कोचिंग्स हो, कोचिंग क्लासेस हो, सीसी कर देता हूं मैं, है ना, कोचिंग क्लासेस हो, हमारी वीडियोस भी हो, तो वो वीडियो तो क्या है आपके पास ऑप्शन होता है कि मैं 45 मिनट की अभी देख लूं, और अगर मान लो घंटे भर की वीडियो है या 1 घंटे 20 मिनट की है तो आप दो हिस्सों में उसको देख सकते हो, है ना। जरूरी थोड़ी क्योंकि वीडियो को प्ले एंड पॉज कर सकते हैं, लेकिन फिजिकल क्लास को तो आप प्ले पॉज नहीं कर सकते, तो उसमें आपके पास ऑप्शन नहीं बचता है। पर हाँ, वीडियोस कई बार जैसे सैंपल पेपर की वीडियोस आती हैं बेटा तीन तीन चार चार छह छह घंटे की, ऑब्वियस सी बात है कोई 6 घंटे में एक साथ नहीं देख पा रहा है, लेकिन हाँ आप उसको पार्ट्स में देख सकते हो अपने कंफर्ट के हिसाब से, because you have the option there, right. तो स्कूल में, कोचिंग्स में, कॉलेजेस में आपके ना जो लेक्चर्स होते हैं वो 45 मिनट्स के इसलिए होते हैं because they know that ये आपका फटीग के ऊपर आ जाता है कि इंसान जो 45 मिनट के बाद जो है कंसंट्रेशन उसका लूज होने लग जाता है। फिर 5-10 मिनट का ब्रेक, फिर क्लास होती है, फिर 5-10 मिनट का ब्रेक, फिर क्लास होती है, फिर उसके बाद रेसेस होता है, लंच पीरियड होता है, देन फिर उसके बाद फिर क्लासेस होती हैं, बीच में एक ब्रेक दिया जाता है <coughs> खेलने कूदने के लिए। तो वो सारी चीजें भी हम देखते हैं काफी बार, ठीक है। चलिए गाइस, फिर आता है doing unsuitable work. Unsuitable work मतलब जो मेरे को सूट नहीं करता। मतलब मेरे को पसंद है डिजाइनिंग वाला काम, लेकिन मेरे को ऐसा काम दे दिया अकाउंट्स वाला। मान लो मुझे डिजाइनिंग पसंद है और मुझे अकाउंट्स वाला काम दे दिया, तो मैं बेमन से करूंगा वो काम, भले ही मुझे आता भी होगा तो भी मैं बेमन से करूंगा, क्योंकि मेरा वो इंटरेस्ट नहीं है, मेरे को सूट नहीं करता वो काम, ठीक है। Now the next part is Sana, Sana, San, Sanak Lal, Sanak Lal and Ganga started their career in Wales. Wales मतलब यूके साइड पे उनने किया। Wales Limited, Wales Limited, career in Wales Limited, okay sorry my my bad, company का नाम है। Uh, started their career in Wales Limited, a printing press, after going through a rigorous recruitment process. बहुत ही अच्छा खासा रिगरस, रिगरस मतलब क्या, बहुत ही स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्ट आपका या फिर बहुत ही मेहनती वाला जो आपका रिक्रूटमेंट प्रोसेस था कि बहुत टफ तरीके से मेरा सिलेक्शन हुआ, ऐसा हुआ कुछ। Since they had no prior work experience, उनका कोई वर्क एक्सपीरियंस नहीं था, इसलिए उनसे बहुत ज्यादा उनको खदेड़ा गया कि तुम्हें काम आता है, आता है, आता है, आता है, आता है, बताओ, प्रूव करो। The firm decided to give them one year to prove themselves. एक साल दिया उनको काम करने के लिए कि भैया बताओ तुम्हारी वैल्यू क्या है, हमें बताओ काम करके, ठीक है। Name the principles of management followed by Wales Limited. कौन सा प्रिंसिपल फॉलो किया जा रहा है, क्या आप टेस्ट कर रहे हो किसी को? It is going to the manager principle followed by Wales Limited is a stability of personnel. Stability of personnel बोल रहा है कि भैया एक साल का टेन्योर दिया है तेरे को, वन ईयर का टेन्योर दिया है, जिसमें बताया जा रहा है कि एक साल के अंदर अंदर तेरे पास ऑप्शन है जहां पे ये बोला जा रहा है कि यार तू काम करके दिखा दे, अगर तेरे को अच्छा लगा हमें काम तुम्हारा तो हम तुम्हें आगे भी रख लेंगे और आगे भी आगे भी तुमसे काम करवाएंगे, लेकिन अगर अच्छा नहीं लगा तो चुपचाप निकल जाना, ठीक है। तो आप उसको बोल रहे हो कि एक मतलब ऐसा चुपचाप निकल जाना नहीं, सिंपल सी बात है, एक, एक साल उसको दिया है देखने के लिए कि वर्किंग परफॉर्मेंस कैसा है, वर्किंग परफॉर्मेंस कैसा है, उसके बेसिस पर हमने बात करने की कोशिश करी, ठीक है। फिर आता है हमारा नेक्स्ट वाला पार्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, Which technique is used by Taylor for distinguishing an, uh, efficient and inefficient work? अच्छा, टेक्निक जो कि यूज की जाती थी Taylor for distinguishing efficient and inefficient work, inefficient work और एफिशिएंट वर्क में जो डिस्टिंग्विश किया जाता था वो ऐसा है कि कैसे आप बता सकते थे कि दोनों में क्या फर्क है। It is differential piece wage system, मतलब क्या, जो जितना काम करेगा उतना पैसा मिलेगा, जो जितना काम करेगा उतना पैसा मिलेगा। मान लीजिए एक प्रोडक्ट बनाने के लिए आपको मिलते हैं दस रुपए, तो यहां पे किसके हिसाब से पैसा मिल रहा है, प्रोडक्ट के हिसाब से मिल रहा है। दस प्रोडक्ट बनाओगे तो सौ रुपए मिलेगा, पांच बनाओगे तो पचास रुपए मिलेगा। मतलब क्या है, अलग अलग आपकी मेहनत के हिसाब से आपको पैसा मिल रहा है, ठीक है। तो ये हमारे कुछ क्वेश्चन आंसर्स थे रिलेटेड टू वन शॉर्ट्स या वेरी शॉर्ट आंसर्स, ठीक है।
I hope you guys like the video. Thank you so much everyone कि आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। I really hope. अगर ऐसी और अमेजिंग वीडियोस देखनी है, सानिध्य सर की वीडियोस देखनी है, तो आप Magnet Brains चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जहां पे इंग्लिश मीडियम में CBSE है, स्पोकन इंग्लिश है, सीयूईटी है, एनटीएसई है, ओलंपियाड है, CBSE हिंदी मीडियम भी है, जहां पे हिंदी मीडियम चैनल है, उसको भी जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। UP board, Bihar board, MP board, ये सारे बोर्ड्स के लिए भी आपके पास अवेलेबिलिटी है, तो आप जाके इनको भी चेकआउट कर सकते हैं। आपके लिए वन स्टॉप प्लेटफॉर्म है, आपको कहीं नहीं जाना है, सिर्फ आप इधर आ जाइए और आपको फ्री एजुकेशन मिल जाएगी। आप किसी भी तरह के टैबलेट, किसी भी तरह के फ़ोन, किसी भी तरह के लैपटॉप पे आप जाकर ये वीडियोस देख सकते हैं। किसी भी तरह के मैग्नेट, Magnet Brains के यूट्यूब चैनल या Magnet Brains की वेबसाइट पे जाके भी वीडियोस देख सकते हैं, ऑल फॉर फ्री। आप चाहें तो नोट्स एंड बुक्स भी अवेल कर सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन में लिंक है, इस लिंक को प्रेस करके आप ये बुक्स एंड नोट्स भी अवेल कर सकते हैं, जो कि आपको 100 में से 100 या 95 प्लस परसेंटेजेस लाने में हेल्प करेगी। Also you can follow us on different platforms called YouTube, Facebook, Instagram, Twitter and Telegram पर भी। I hope you guys like the video. Thank you so much.